नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल basic knowledge पे। तो दोस्तों आज हम लोग छूट निकालना सीखेंगे। अगर हम कोई सामान खरीदने जाते हैं तो उस पर कितने परसेंट का छूट है, छूट निकालने के बाद जो है हमें दुकानदार को कितने रुपए देने हैं, इसके बारे में आज पता करेंगे। तो अब हम आज का वीडियो अगर पूरा देख लेंगे तो किसी भी दुकानदार के साथ हम ठगी का शिकार नहीं हो पाएंगे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ देखिए, हम किसी जीन्स, अगर हम पैंट खरीदने जा रहे हैं किसी जीन्स की दुकान पे, जीन्स का पैंट, तो वहाँ जो है अगर पंद्रह परसेंट की छूट मिल रही है तो हमको दुकानदार को कितने रुपए देना है इसको देखेंगे। जैसे यहाँ देखिए दिया क्वेश्चन में किसी जीन्स का दाम पच्चीस सौ रुपये है, अगर उस पर पंद्रह परसेंट की छूट दी जा रही है तो उसका दाम क्या होगा। तो इसको हम पहले जो लॉन्ग मेथड है, जैसे छूट निकाली जाती है उस तरह से बताएंगे। और इसके बाद जो है आपके पास अगर मोबाइल है तो आप सीधे मोबाइल में सीधे टाइप करके आप निकाल सकते हैं कि आपको दुकानदार को कितना पैसा देना है। छूट निकालने के बाद डायरेक्ट उसे कितना पैसा देना है वह बताएंगे। तो यहाँ देखिए छूट कैसे निकाली जाती है पहले हम ये देखेंगे। छूट निकाली जाती है अंकित मूल्य पे। किस पे? अंकित मूल्य। जो जीन्स का पैंट होगा उस पे अंकित मूल्य होगा, तो अंकित मूल्य उसका कितना होगा, पच्चीस सौ रुपया है, ठीक। अब इसी पे हमें पंद्रह प्रतिशत की छूट मिलती है। कितने की? पंद्रह प्रतिशत की छूट दिया है। तो अब अंकित मूल्य था पच-, पच्चीस सौ रुपया, यही पच्चीस सौ कितना था, सौ परसेंट था। ये पच्चीस सौ रुपया कितने के बराबर है, सौ प्रतिशत के बराबर है। अब अगर उसमें पंद्रह परसेंट छूट दे दे तो यहाँ देखिए इसका हम अब छूट निकालने के लिए क्या करेंगे, सौ प्रतिशत बराबर पच्चीस सौ रुपया, यही ना हुआ। अंकित मूल्य पच्चीस सौ रुपया है और जो किसके बराबर होता है, सौ परसेंट के। अंकित मूल्य या लिखित मूल्य जो उस पर लिखा गया है पच्चीस सौ है, वो बराबर होता है सौ प्रतिशत के। तो सौ प्रतिशत बराबर पच्चीस सौ रुपया। तो इसलिए अब हम निकालेंगे कि पंद्रह प्रतिशत की छूट दे रहा है, तो अब पंद्रह प्रतिशत बराबर क्या होगा, तो सौ प्रतिशत बराबर पच्चीस सौ रुपया, इसलिए एक प्रतिशत बराबर पच्चीस सौ बटा सौ, इसलिए पंद्रह प्रतिशत बराबर ये एक प्रतिशत बराबर इतना आया ना, पच्चीस सौ बटा पंद्रह सौ, तो इसको भाग देंगे तो ये आ जाएगा पच्चीस आ गया। इसलिए पंद्रह प्रतिशत बराबर पच्चीस गुणे पंद्रह, तो पच्चीस गुणे पंद्रह करेंगे तो पंद्रह पच्चीस पचहत्तर के पाँच हासिल सात, अब पंद्रह दूनी तीस, सात सैंतीस, ये आ गया हमारा तीन सौ पचहत्तर रुपया। पंद्रह प्रतिशत बराबर आया तीन सौ पचहत्तर, तो मतलब तीन सौ पचहत्तर जो हमको पच्चीस सौ में से घटाना है। तो अब जो दाम देना हमको उसको, तो वो देना होगा पच्चीस सौ और माइनस इसमें से क्या करेंगे हम तीन सौ पचहत्तर, तो इसमें से घटाएंगे दस में से पाँच जाएगा, यहाँ जीरो में से नहीं घटेगा तो इधर से उधार आ जाएगा, तो यहाँ दस में से पाँच जाएगा पाँच आ गया। तो यहाँ जब नहीं था इसके बगल से आते हैं नौ में से सात जाएगा तो दो आएगा, यहाँ चार में से तीन जाएगा तो एक आएगा, यहाँ कितना था दो, ये आ गया कितना, इक्कीस सौ पच्चीस रुपया। अब पंद्रह परसेंट छूट के बाद जो हमारा कितना आया है, इक्कीस सौ पच्चीस। तो इस तरह से ये लॉन्ग मेथड था, इस तरह से हम निकालेंगे छूट। अब अगर हमारे पास मोबाइल है, हमको मोबाइल से डायरेक्ट निकालना है कि कितने प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत छूट निकालने के बाद जो दुकानदार को कितना पैसा देना है, तो हम डायरेक्ट अपने मोबाइल का देखिए कैलकुलेटर ऑन करेंगे। और कैलकुलेटर ऑन करने के बाद देखिए यहाँ पहले यहाँ हम समझ ले रहे हैं ये पंद्रह प्रतिशत छूट है। अगर किसी का दाम जो है सौ प्रतिशत है, सौ प्रतिशत मतलब यही था ना पच्चीस सौ रुपया, अब पंद्रह प्रतिशत छूट दे देंगे इसमें से, तो अब उसका दाम कितना हो जाएगा, सौ प्रतिशत माइनस पंद्रह प्रतिशत बराबर पचासी प्रतिशत हो जाएगा ना, यही होगा अब उसका दाम। तो अब हम क्या करेंगे मोबाइल में, जैसे यहाँ दिया है कि किसी जीन्स का दाम पच्चीस सौ रुपये है, अगर उस पर पंद्रह प्रतिशत की छूट दी जा रही है तो उसका दाम क्या होगा। तो अब हम सीधे मोबाइल में क्या लिखेंगे, पच्चीस सौ और गुणे पचासी और बटा सौ। बस मोबाइल में डायरेक्ट यही हम करेंगे, जितने प्रतिशत का छूट कहेगा तो सौ में से उतना घटा देंगे। यहाँ पंद्रह प्रतिशत कहा है तो सौ में से हम पंद्रह प्रतिशत घटा दिए हैं, यही देखिए तो पंद्रह प्रतिशत घटाएंगे तो पचासी आएगा। तो जितने, जितना उस पर लिखा है पच्चीस सौ लिखा है, पच्चीस सौ गुणे पंद्रह प्रतिशत घटाने के बाद पचासी और बटा सौ, यही कर देंगे हम। ये जीरो जीरो देखिए कट गया। इसके बाद यहाँ अब हम गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा इक्कीस सौ पच्चीस रुपया। इसका आप इसमें गुणा करेंगे तो इक्कीस सौ पच्चीस रुपया आएगा। ये सब कुछ निकालने के बाद मोबाइल में आप यही टाइप करेंगे तो आ जाएगा। किसी भी सामान का रहे, अगर कोई सामान है बीस प्रतिशत की छूट है तो यहाँ हम यही, अगर इसमें बीस प्रतिशत की छूट होता तो यहाँ यही कर देते हैं हम पच्चीस सौ गुणे, यहाँ देखिए पचासी किए हैं तो सौ में से पंद्रह घटाए तब पचासी आया है। अब यहाँ सौ में से बीस घटा देंगे तो कितना बचेगा, अस्सी और बटा सौ। अगर यही पचास प्रतिशत कहता, पचास प्रतिशत की छूट है तो हम कहते थे पच्चीस सौ गुणे पचास प्रतिशत की छूट होता तो इसमें पचास प्रतिशत घटाते तो कितना बचता, पचास प्रतिशत, पचास बटा सौ कर देते हैं। तो इस तरह से अब जब भी छूट निकालना होगा हम बहुत आसानी से छूट निकाल लेंगे। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर तथा सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।